हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज मैं बहुत दिनों के बाद कैमरे के सामने आया हूँ। लोग जनरली फेल होने के बाद कैमरे से दूर भागते हैं, मैं आपके सामने हूँ। मेरा नाम है दीपक और मेरा एक छोटा सा यूट्यूब चैनल है knowledgeDeepak नाम करके। मैंने इसी साल upsc pre 2021 का एग्ज़ाम दिया था और 29 तारीख को रात को ही इसका रिज़ल्ट आउट हुआ है। और लेकिन उस दिन मैं चेक नहीं कर पाया था क्योंकि रात में हुआ था तो उसमें मैं सो गया था। तो अगले सुबह मैंने मेरे मोबाइल में नोटिफिकेशन आया तो मैंने सोचा कि चलो मॉर्निंग वॉक पे निकलता हूँ और उसी समय रिज़ल्ट भी चेक कर लूँगा। लेकिन साथ में मेरे दोस्त मतलब कि मेरे दोस्त थे तो उसमें से एक ने रिज़ल्ट चेक कर लिया था और उसने उसी वक्त न्यूज़ आउट किया और होपफुली जो मुझे लग भी रहा था, मतलब कि जो मैं आगे बताऊंगा, और मेरा इस बार नहीं निकला। ये मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था, मतलब कि मेरा मॉर्निंग कल पूरा वीक मतलब कि पूरा बैड चला गया, पूरा दिन बोले तो कल बहुत बुरा बीता। मतलब मैं आज आया हूँ आपके सामने, <laughs> मैं सोच रहा था कि कल ही बनाऊँगा, लेकिन कल हिम्मत ही नहीं हुई वीडियो बनाने की। दोस्तों, कुछ बातें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि पिछले तीन साल से, मतलब कि जब मैं पार्ट वन में था, इसी साल मेरा ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हुआ है। तो जब पिछले मैं तीन साल से, मतलब कि जब मैं पार्ट वन में था तो उसी समय मैंने डिसाइड किया था, मतलब कि एक लड़के जो ट्वेल्व पास आउट होता है उसके मन में जिज्ञासा होती है कुछ बड़ा करने की। तो मेरे माइंड में चल रहा था कि हाँ मैं क्या करूँ। तो इंटरव्यू में बात होती है कि हाँ मैं इसके लिए कर रहा हूँ, समाज सेवा के लिए कर रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ आपसे सीधा बात कर रहा हूँ तो प्रैक्टिकल बात ही करूँगा। तो उसमें हमारे माइंड में देखिए, हम हम मतलब कि बिहारी लोग हैं तो हमारे माइंड में एक ही बात आती है कि या तो गवर्नमेंट जॉब और उसके अलावा या तो बिज़नेस अगर आपका है तो। तो मेरा बिज़नेस है, लेकिन बिज़नेस में मुझे जाना नहीं था। तो सबसे बड़ा क्या है मेरे माइंड में उस वक्त यही था जब मैं पार्ट वन में था कि मेरे में सबसे बड़ा क्या है। तो मेरे माइंड में आया कि हाँ मेरे मतलब कि UPSC ही है। तो बस मैंने डिसाइड कर लिया कि यार इसी में ही जाना है। उसके बाद धीरे धीरे उससे मतलब कि पता चलते चला गया कि हाँ UPSC में ये होता है, आईएएस आईपीएस ये होता है। धीरे धीरे नॉलेज बढ़ता चला गया और उसमें मेरा इंटरेस्ट आता चला गया और उसमें मैंने पढ़ाई भी शुरू कर दी। तो पढ़ाई शुरू कर दी तो उसके साथ ही मैंने सोचा कि चलो इसको क्यों ना यूट्यूब चैनल पे इसके लिए खोला जाए, क्योंकि जो नॉलेज थी उसे मैं यूट्यूब पे शेयर करूं। और इसीलिए मैंने एक ये यूट्यूब चैनल भी खोल दिया knowledgeDeepak नाम करके। इसलिए आप देखते भी होंगे कि knowledgeDeepak जो चैनल था उस पर मैं रेगुलर नहीं रह पाता था, कंटिन्यू वहाँ पे नहीं हो पाता था। और इसकी वजह थी यही UPSC। कभी एग्ज़ाम आ जाता था पार्ट वन का, पार्ट टू का एग्ज़ाम हो गया तो उसमें मैं डिस्टर्ब हो जाता था। और जोश भी था कि यार UPSC की तैयारी करना है। अभी पिछले छः महीने पहले ही मेरा फर्स्ट पेमेंट आया था और लकली उस समय UPSC का एग्ज़ाम भी पोस्टपोन्ड हो गया था। तो उस वक्त भी उस वक्त <laughs> मैंने UPSC को की प्रिपरेशन को थोड़ी देर के लिए क्विट कर दिया था और यूट्यूब पे आ गया था। लेकिन बाद में फिर जब डेट निकल चुका था UPSC का तो उसके बाद मैं इसी पे ही आ गया था।
और सही बताऊँ तो यूपीएससी अगर मैं अभी फर्स्ट अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो यूपीएससी क्रैकेबल है। बिल्कुल मैं कहूँगा कि अगर यूपीएससी क्रैकेबल है, स्टिल मैंने क्रैक नहीं किया है अभी तक, मैं नेक्स्ट स्टेज पे क्वालिफाई नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी ये क्रैकेबल है। मेरी मिस्टेक्स बताऊँ तो मुझे अपनी मिस्टेक्स मालूम है। मिस्टेक्स मेरी सिली मिस्टेक्स हुई, नॉलेज की कंटेंट की कमी कोई नहीं थी मेरे पास, बस मैंने सिली मिस्टेक्स वहाँ जाके कर दिए जो मुझे ये एग्ज़ाम देने से पहले भी जिसका डर था वही मुझे एग्ज़ाम में ही वही उसी ने मुझे मतलब कि डुबा दिया। मैंने मिस्टेक्स क्या क्या किए मैं आपको एग्जांपल दूँ तो आप मुझ पर हंसोगे। मतलब ऐसा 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 मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चन मैंने गलत कर दिए। एक क्वेश्चन था जैसे कि what is the least water efficient crop. अब सोचिए लीस्ट वाटर एफिशिएंट क्रॉप, मैं पढ़ भी रहा हूँ लीस्ट वाटर एफिशिएंट क्रॉप, लेकिन माइंड में चल रहा है बेस्ट वाटर एफिशिएंट क्रॉप, और मैंने बेस्ट वाले ऑप्शन को मार के मैंने टिक करके आ गया। अब सोचिए मतलब कि इस तरह के क्वेश्चन जब मैंने बाद में मिलाए, पहले तो मुझे जिस दिन एग्ज़ाम हुआ उस दिन तो मुझे हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं उसके मार्क्स को मिला के देखूँ कि कितना मार्क्स आया। दो दिन तो मैंने मिलाया नहीं, फिर दोस्तों ने कन्विंस किया तो मैंने मिलाया, तो उसी वक्त मुझे मालूम हुआ कि यार कौन कौन से गलत क्वेश्चन मैंने गलत कर दिए। पॉलिटिकल साइंस के मुझे लगता है कि तीन से चार क्वेश्चन ऐसे थे मैंने जो पॉलिटिकल साइंस से गलत कर दिए, मतलब कि जो सिंपल फॉरवर्ड क्वेश्चन थे। और मतलब कि क्या बोलूँ, मतलब <laughs> पॉलिटिकल साइंस यार मेरा ऑप्शनल था। और सोचिए, मतलब कहते हैं ना कि कभी कभी जिसमें आप स्ट्रांग हो वही आपको धोखा दे जाता है, तो बस वही हाल मेरे साथ हुआ। मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चन, मतलब कि क्या बताऊँ, उस <laughs> उन सबको मेंशन करना। अच्छा, आप किसी को बोल भी नहीं सकते। मैंने अभी तक अपने <laughs> गार्जियन को बताया भी नहीं है कि मैं यूपीएससी में फेल हो चुका हूँ, मतलब हिम्मत ही नहीं हो रही है। और उस पर भी सबसे बड़ा बैड न्यूज़ आज सुबह निकला है। क्या सुबह ही मेरे रिलेटेड किसी का कॉल आया कि यार मेरे क्लोज रिलेशन से ही किसी का बैंक में जॉब हो चुका है, और वही मेरे पापा को कॉल आया। अब मैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कैसे ये आउट करूँ न्यूज़ कि मेरा नहीं हुआ। मतलब कि देखिए, नॉलेज तो पूरा है, ये तो सब जग जाहिर है कि यूपीएससी की प्रिपरेशन आप करोगे तो नॉलेज आपके पास बहुत सारा आ चुका है, इसको आप बहुत जगह यूज कर सकते हो। लेकिन बात वहीं पे आ जाती है कि यूपीएससी नहीं हुआ। वेल, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था, लेकिन फिर भी बहुत बुरा लग रहा है, और खा, खुद खास करके खुद की गलती से, क्योंकि मेरे सत्रह नंबर कम से कम पाँच क्वेश्चन ऐसे थे जो मैंने खुद की गलती से गलत कर दिए, जिसको सिली मिस्टेक्स आप कह सकते हो, लैंग्वेज प्रॉब्लम कह सकते हो, और उसका नेगेटिव मार्किंग, क्योंकि इसमें पॉजिटिव तो आपको नहीं मिला लेकिन नेगेटिव भी आपके साथ इंक्लूडेड हो गया। और नेट जो मैंने स्कोर देखा वो सेवेंटी फाइव टू एट्टी के बीच में लाई करता था, तो समझ जाइए कि सेवेंटी फाइव टू एट्टी और उधर सत्रह नंबर, तो समझिए कि नाइन्टी प्लस जा रहा है। मैं ओबीसी बैकग्राउंड से हूँ और इस बार कट ऑफ आया था दो हज़ार बीस का <laughs> नाइन्टी, तो सोचिए कि और इस बार बात की जा रही थी कि और नीचे जाएगा, तो समझ सकते हैं कि इसको मैं किसको रिस्पॉन्सिबल ठहराऊँ, ये मेरी ही गलती है सरासर।
और मैंने बोला ना कि मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा हाँ मुझे पहले से भी माइंड में था कि हाँ यार इतनी गलतियाँ कर दी है, तो यहाँ <laughs> मतलब कि कहा जाता है ना कि यूपीएससी में अगर आप ऐसे ऐसे क्वेश्चन को अगर आप गलत कर रहे हो तो आप रेस में नहीं हो, फिर आपको खुद में ही झांकना होगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं नेक्स्ट अटैम्प्ट ज़रूर दूंगा, क्योंकि यार कंटेंट की कोई कमी नहीं थी, बस जो मिस्टेक्स जो मैंने की बस उसी ने मुझे ले डूबा। और साथ में मेरा यूट्यूब चैनल है। अब तो देखिए अब मैं फ्री हो चुका हूँ। मुझे यूपीएससी की एक बात ये ये भी अच्छी लगती है कि यार देखिए उन्नीस दिन में आपका रिजल्ट आउट हो गया, अब आपके पास ऑप्शन है तुरंत ही कि आप कौन से लाइफ में जाना चाहोगे। जैसे मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट है तो हाँ मैं एक ऑप्शन कि हाँ एक बार और अटैम्प्ट दे दूंगा या फिर यूट्यूब चैनल पे ही कुछ काम कर लूँगा, तो ये है। अब कोई कोई एग्ज़ाम जो होते हैं जो मतलब पता ही नहीं कि रिजल्ट कब आएगा, तो ये मुझे सबसे बुरी चीज़ लगती है। लेकिन यूपीएससी की यही चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है और यही यूपीएससी इसीलिए तो यूपीएससी है। तो बस अब मैं देख रहा हूँ और <laughs> अब मैं आपसे बाद में बात करूँगा और देखता हूँ कि पापा को न्यूज़ कैसे आउट करूँ, मतलब कि हिम्मत ही नहीं हो रही है आज आज और ऊपर से वो जो न्यूज़ आ गया कि यार जॉब लग गया है, मतलब इसीलिए मतलब कोई वर्ड ही नहीं है क्या बोलूँ। तो देखता हूँ और अब मैं यूट्यूब पे भी कंटिन्यू रहूँगा होपफुली, क्योंकि अब तो Prelims है अभी तो छः महीने और मेरे पास कंटेंट है, ऐसा बात नहीं है मतलब कि मैं ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा हूँ, लेकिन कॉन्फिडेंट है यार। मतलब कि आप समझ सकते हैं कि जब ऐसी ऐसी गलती करेंगे तो गलती फोकस गलती पे ही फोकस करना होगा ना। तो वेल अब ये सब बातें तो बाद में चलती ही रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में और आते हैं फिर वही मेन चैनल पे ही मैं अपनी वीडियो डालूंगा और साथ में आपसे इस चैनल पे भी आप पे कंटिन्यू वन टू वन आपसे बात करूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।